यदि आप BA 5th semester के छात्र हैं और आने वाले दिनों में आप परीक्षा देने वाले हैं sociology यानी कि samaj shastra के फर्स्ट पेपर की, ठीक है, तो इस वीडियो को आपको पूरा देख लेना है, क्योंकि इस वीडियो से आप लोगों के पक्के होने वाले हैं 15 से 20 नंबर, ठीक है, क्योंकि इसी वीडियो से 15 से 20 नंबर के क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे। 100% श्योर है, 100% गारंटी के साथ, और ये प्रश्न आएंगे ही आएंगे, ये हमेशा आते हैं और आते रहेंगे हमेशा लाइफ टाइम, ठीक है। तो चलिए जान लेते हैं कौन-कौन से प्रश्न हैं और आपको क्या-क्या तैयार करके जाना है पूरा मामला, ठीक है। तो चलिए चलते हैं वीडियो पे, ठीक है। और ये आपका अपना चैनल success2u है, जो कि आपके एग्जाम की तैयारी हमेशा कराता है, तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आपको सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो सबसे पहला जो प्रश्न है कि भारत में फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी। बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है ये, आपके ये प्रश्न ना ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा लघु उत्तरीय में, ठीक है। तो लघु उत्तरीय में आपको क्या होता है, लघु उत्तरीय प्रश्न जो होते हैं वो करीब करीब लघु उत्तरीय प्रश्न में आता है, तो उनका उत्तर देने पे आप लोगों को करीब करीब 8 नंबर दिए जाते हैं। अगर यही प्रश्न मान लीजिए आपके दीर्घ उत्तरीय में आ गया, ठीक है, तो वहाँ पर आपको इसी क्वेश्चन के लिए आप लोगों को 10 नंबर दिए जाते हैं, ठीक है। ये ज़्यादातर क्वेश्चन दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय में ही आता है, तो इस क्वेश्चन को आप लोग तुरंत नोटबुक में अपने नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये प्रश्न आपकी परीक्षा में गारंटी है आएगा ही आएगा और करीब करीब 8 से 10 नंबर का आएगा, ठीक है। इस बात की हम आपको 100% गारंटी दे रहे हैं, ठीक है। फ्रांसीसी क्रांति या फिर फ्रांस की क्रांति, दोनों का मतलब एक ही है। कहीं कहीं पर इसी को फ्रांसीसी क्रांति कहा जाता है, कहीं कहीं पर फ्रांस क्रांति कहा जाता है, ठीक है, फ्रांस की क्रांति। तो ये जो फ्रांस की जो क्रांति हुई थी वो 1789 से, ठीक है, और 1789 से 1794 तक चली थी, ठीक है। कब से कब तक? 1789 से 1794 तक। अलग-अलग जो विद्वान हैं, अलग-अलग लेखक, उनके अनुसार ये अलग भी हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर यही हम प्रेफर करेंगे, ठीक है। ठीक, अगला क्वेश्चन है इसी में का, सारे क्वेश्चन फ्रांसीसी से होंगे, ठीक है, अभी क्योंकि ये भाई 8 से 10 नंबर का आएगा तो सिंपल सी बात है कि डिटेल में जानेंगे। तो फ्रांसीसी क्रांति जो हुई थी इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, किस वजह से हुई थी, इसका उद्देश्य क्या था भैया? तो चलिए, फ्रांसीसी क्रांति का मुख्य उद्देश्य था फ्रांस में राजशाही शासन। मतलब राजशाही का मतलब समझ रहे हैं, जो राजाओं का शासन था, ठीक है, उस पर राजा और उनके बेटे जो होते थे वो राज करते थे, यानी कि पूरा एक तरीके से पीढ़ी दर पीढ़ी राजाओं का राज चला करता था, ठीक है। उस शासन को हटाना था, यानी कि जो राजशाही शासन था इसको हटाना था। और प्राचीन शासन, प्राचीन शासन मतलब समझ रहे हैं, पुराना जो पहले से ही इतिहास से ही चला आ रहा है, ठीक है, आज के चार पाँच सौ, सौ साल पहले से, दो सौ साल पहले से चला आ रहा है, ठीक है। तो जो राजशाही शासन और प्राचीन जो पुराने समय से चला आ रहा है शासन, ठीक है, जो देश पे राज कर रहे हैं पूरी तरह, अपना एरिया बना के उस पर हर मनमानी मतलब कि मनमानी करके हर जगह कब्जा कर लेते हैं, हर इंसान को अपने वश में कर लेते हैं, हर इंसान पे जो चाहे जैसा व्यवहार करते हैं, ठीक है। तो ये जो राजशाही और प्राचीन शासन को उखाड़ फेंकना और एक गणतांत्रिक सरकार की स्थापना करना था। तो मुख्य उद्देश्य यही था कि जो राजशाही यानी राजाओं का शासन था और प्राचीन पुराना शासन था, इसको उखाड़ के बाहर फेंकना कि अब आपका शासन नहीं चलेगा, ठीक है। अब एक ये जो देश है वो एक गणतंत्र ये देश बनेगा, यानी कि इसमें गणतंत्रीय शासन की या फिर सरकार की स्थापना की जाएगी, ठीक है। ये था फ्रांसीसी क्रांति का मुख्य उद्देश्य। अगला प्रश्न इसी में का है कि जो भाई फ्रांसीसी क्रांति हुई थी इसके कुछ कारण हो, हो भी होंगे ना, किस कारणों से हुई थी, क्या कारण थे, चलिए उसके बारे में जानते हैं, ठीक है। तो पहला जो कारण था राजाओं की मनमानी, यानी कि जो राजा हुआ करते थे ना फ्रांस के पहले के, ठीक है, जब फ्रांस की जो क्रांति नहीं हुई थी उससे पहले की बात, ठीक है, तो राजाओं की जो मनमानी है ना वो बहुत ज़्यादा थी। जैसा चाहे अपने प्रजा के साथ वैसा व्यवहार करते थे, जिस क्षेत्र में चाहते थे उस क्षेत्र में कब्जा कर लेते थे, जिस लोग पे चाहते थे जिस लोगों से अपना वश करके अपना काम करवाते थे, ठीक है, और जिस भी लोग को चाहते थे, जिस भी अपने नगर के लोग को, अपने क्षेत्र के लोग को जैसा भी चाहते थे उनके साथ वैसा व्यवहार करते थे। तो कुल मिला के राजाओं की हर तरीके से मनमानी चलती थी, ठीक है, ये मुख्य कारण था। दूसरा था राजाओं द्वारा अपव्यय, ठीक है, राजाओं के द्वारा अपव्यय। तो अपव्यय का मतलब आप लोग जानते हैं, अपव्यय का मतलब होता है अधिक खर्चा करना, ठीक है, ध्यान सुनेंगे। अपव्यय का मतलब आपने जाना कि फर्जूली खर्चा, अधिक खर्चा, बेकार कामों में खर्चा करना, ठीक है, अपव्यय का मतलब ये होता है। अगला जो कारण था वो था व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अभाव था, मतलब जो इंसान चाहे कि हम पर्सनली कोई काम कर सकते थे वो नहीं कर सकता था, यानी कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अभाव था, पूरी तरह स्वतंत्र नहीं था कि वो कुछ कर सके, कहीं जा सके, कहीं आ सके, ठीक है। और अगला था प्रा, प्रांतों में असमानता, मतलब कि कुछ जो वहाँ जिस जब शासन चलता था राजाओं का, ठीक है, प्राचीन जो शासन था, ठीक है, तो उसमें प्रांतों में यानी कि कोई नगर है, कोई शहर है, कोई एरिया है, उसमें असमानता पाई जाती थी। जिसको वो लोग मानते थे राजा लोग, उसको अच्छी फैसिलिटी देते थे, यानी कि वहाँ पर कोई शासन नहीं करते थे ज़्यादा, बोलते थे जैसा मन वैसा रहे। और जहाँ पर उनको लगता था कि लोग उनकी कहना नहीं मानते थे, वहाँ पर उन लोगों को वो पूरी तरह उनके साथ दुर्व्यवहार करते थे और उनको अपने वश में कर लेते थे। असमानता थी एक तरीके से, ठीक है। तो असमानता का मतलब ये हुआ कि विभेद, मतलब कि किसी के साथ सही व्यवहार करना, किसी के साथ गलत व्यवहार करना, ठीक है। उच्च वर्ग के विशेष अधिकार, ठीक है, जो अच्छे वर्ग के लोग थे, उच्च के थे, उनको बहुत ज़्यादा अधिकार दिए। जो निम्न वाले, जो नीचे जाति वाले थे, नीचे वर्ग वाले थे, उनको अधिकार थे ही नहीं, ठीक है। और अगला था सेना में असंतोष, और अमेरिका का स्वाधीनता संग्राम, जनता का आर्थिक शोषण, ठीक है, ये थे प्रमुख कारण फ्रांसीसी क्रांति के, ठीक है। ये सब प्रश्न परीक्षा में आएंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है, कोई मजाक कोई वो वाली बात नहीं है, ये मैंने एक्सपीरियंस किया है और ये प्रश्न आएंगे ही आएंगे, ठीक है। लेकिन जहाँ पर परीक्षाएं लिखित होने वाली, इस बात को ध्यान रखेंगे। फ्रांस की क्रांति के समय राजनीतिक स्थिति कैसी थी, यानी कि जो फ्रांसीसी क्रांति हुई थी उस समय राजनीतिक स्थिति कैसी थी उसके बारे में उल्लेख करना है, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे। फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांस पर लुई सोलहवें, ठीक है, का शासन था। लुई सोलहवें का मतलब ये होगा कि एक मतलब कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि महाराजा थे, ठीक है, लुई सोलहवें, ठीक है, और इन्हीं का शासन था जब फ्रांस की क्रांति हुई थी, ठीक है। और सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में अपने पितामह की मृत्यु के बाद वह कठिन परिस्थिति में सिंहासनारूढ़ हुआ। उस समय राजकोष रिक्त था, राजा के ऊपर अत्यधिक ऋण भार भी था, यानी कि वो पूरी तरह पे कर्ज से डूबा हुआ था, ठीक है, जब ये सिंहासन पर बैठा, ठीक है। कौन? फ्रांस जो लुई सोलहवें था, ठीक है, ये क्लियर। लुई जो सोलहवें था, बहुत परिश्रम के बाद, अपने पिता की मृत्यु के बाद, कठिन परिस्थितियों को सामना करने के बाद उसने सिंहासन पर बैठा और उसके बाद जो वहाँ पर अत्यधिक ऋण यानी कर्जा था, ठीक है, और ये कंडीशन थी जब फ्रांस की क्रांति हुई थी उस समय राजनीतिक स्थिति ऐसी थी। आप जानते हैं सामाजिक परिस्थितियाँ कैसी थी या सामाजिक स्थिति कैसी थी। तो फ्रांसीसी समाज तीन संपदाओं में विभाजित था। प्रथम स्टेट में पादरी वर्ग शामिल था, दूसरे में स्टेट कुलीन वर्ग से बना था और तीसरा स्टेट में पूंजीपति, ठीक है, यानी कि मध्यम वर्ग और किसानों सहित आम लोग शामिल थे, ठीक है, तीसरे स्टेट में। तो पहले के बारे में जानते हैं, पहला और द्वितीय, ठीक है, स्टेट को करों से छूट और सरकार, सेना और चर्च में प्रमुख पदों पर नियंत्रण जैसे विशेषाधिकार प्राप्त थे। मतलब कि वो चाहे तो लोन ले सकते, वो चाहे तो कर्ज ले सकते हैं, ठीक है, और वो चाहे तो अपने अनुसार कोई पद है, कोई अपनी पोस्ट है, वो ले सकते हैं, उनके लिए उसके अधिकार हैं, ठीक है। उनके पास ज़मीन का एक बड़ा हिस्सा भी था, ठीक है, यानी कि बहुत बड़ा एरिया। और अगला है दूसरा और तीसरा स्टेट को गंभीर सामाजिक और आर्थिक असमानता का सामना करना पड़ा। वे भारी करों का बोझ उठाते थे, ठीक है, यानी कि इन पे बहुत ज़्यादा ब्याज लगाया जाता था और उसी को ये लोग मतलब कि जो कर्ज लिया था इसी को वो लोग सबमिट करते थे कि हाँ वो कर्ज जो है भर, भरा करते थे, ठीक है। तो बहुत बड़ा बोझ था। शिक्षा और नौकरी के अवसरों तक उनकी पहुँच सीमित थी और अक्सर गरीबी में रहते थे। मतलब कि वो गरीबी में रहते थे तो सिंपल सी बात है कि वो शिक्षा और नौकरी के जो ऑफ़र हैं उनको बहुत ही कम मिलेंगे, एक तरीके से सीमित, वो भी नथिंग के बराबर, नहीं के बराबर, ठीक है। उसके बाद अपना मतलब कि इसमें का अगला पॉइंट है सामाजिक स्थिति का कि समानता, स्वतंत्रता और लोकप्रिय संप्रभुता के प्रबुद्ध विचार शिक्षित माध्यम वर्ग के बीच फैलने लगे, जिससे तीसरे स्टेट में असंतोष बढ़ने लगा, ठीक है। तो ये है फ्रांसीसी क्रांति के समय सामाजिक स्थिति या फिर परिस्थिति। अगला है कि भाई फ्रांसीसी क्रांति के समय आर्थिक स्थितियाँ या फिर आर्थिक परिस्थितियों के बारे में बताइए। तो क्रांति से पहले फ्रांस को गंभीर आर्थिक संकट का सामना करना पड़ा, यानी कि फाइनेंशियल रूप से पैसों रुपयों से बहुत ज़्यादा समस्याएँ और बहुत ज़्यादा एक तरीके से बहुत बड़ा संकट उनको देखने को मिला, ठीक है, और बहुत बड़ा संकट आया। अमेरिकी क्रांति के समर्थन सहित राजशाही के अत्यधिक खर्च के कारण देश भारी कर्ज में डूब गया, यानी कि जो राजशाही, जो राजा लोग थे, जो शासन करते थे, ठीक है, उनके अत्यधिक खर्च की वजह से, मतलब कि बिना फालतू के खर्च, बे, बिना मतलब कि बेखौल खर्च, जिसको आप लोग बोलते हैं कि गलत जगह अपना पैसा लगाना है, फिर गलत जगह पैसे खर्च करना, अधिक पैसा खर्चना, अधिक पैसा खर्च करना, ठीक है, इसी वजह से देश जो है ना वो भारी कर्जा में डूब गया था, ठीक है, आर्थिक परिस्थितियों में। उसके बाद कर का बोझ मुख्य रूप से तीसरे स्टेट पर पड़ा, जो पहले से ही अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए संघर्ष कर रहे थे, ठीक है, मतलब कि अपनी समझ जो ज़रूरत थी, जो उनको रिक्वायरमेंट थी, उसके लिए पूरी तरह संघर्ष कर रहे थे। आर्थिक मंदी के कारण उन्हें रोटी की ऊँची कीमतों और बेरोजगारी का सामना करना पड़ता था, मतलब कि एक वक्त रोटी खाने के लिए भी उनको ज़्यादा पैसे या फिर अधिक कीमत देने पड़ता था और बेरोजगारी का सामना करना पड़ता था कि वो किसी काम के लिए, मतलब कि उनको कोई भी रोजगार नहीं मिलता था, वो बेरोजगारी का सामना करना पड़ता था, कोई काम न धाम, और जब काम धाम नहीं रहेगा तो पैसे नहीं आएँगे, पैसे नहीं आएँगे तो मजबूरी में आप भी तो कुल मिला के आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब थी, ठीक है। तो आप इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में, ठीक है। अब अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप सभी के समस्त। देखिए अभी तक हमने बात किया था फ्रांसीसी क्रांति से जुड़े क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे भी जुड़े आपकी परीक्षा में प्रश्न आते हैं, ठीक है, ज़्यादातर प्रत्यक्षवाद की विशेषताएँ, ठीक है। प्रत्यक्षवाद क्या है ये हमें आप अभी हम आपको बताएँगे, पहले जानते हैं विशेषताएं, ठीक है। तो इसकी प्रमुख विशेषताएं निम्नवत हैं नीचे।
ठीक है, तो पहले के बारे में जानते हैं, यहाँ पर लिखा पहला, प्रत्यक्षवाद का मानना है कि जिस प्रकार प्राकृतिक घटनाएं आकस्मिक नहीं होती हैं, ठीक है, कहने का मतलब ये जो प्रत्यक्षवाद का मानना है कि जिस प्रकार जो प्राकृतिक घटनाएं हैं वो आकस्मिक नहीं होती बल्कि निश्चित नियमों के अनुसार घटित होती हैं, उसी प्रकार सामाजिक घटनाएं भी स्वतः, ठीक है, अस्फूर्त नहीं होती हैं। प्रकृति का अंग होने के कारण समाज में सामाजिक परिघटनाएं भी कुछ नियमों के आधार पर घटित होती हैं। ठीक है, और इन क्या लिखा है, और इन नियमों को वास्तविक अवलोकन, परीक्षण और प्रयोग द्वारा खोजा जा सकता है। तो मतलब कि कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं प्रकृति की जो होती है ना बिना बताए नहीं आती है, ठीक है, मतलब कि संदेह हो जाता है। उसी तरह समाज में कुछ ऐसी घटनाएं होती हैं जिनके नियमों के बारे में, ठीक है, बता मतलब कि पहले से जानकारी मिल जाती है। ठीक है, तो इस प्रकार आपको लिखना पड़ेगा फर्स्ट विशेषता में। दूसरा है कि प्रत्यक्षवाद, तो प्रत्यक्षवाद न केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से संबंधित है बल बल्कि जो ना वैज्ञानिक पद्धति से भी संबंधित है। अर्थात प्रत्यक्षवाद के अंतर्गत घटनाओं का अध्ययन मनमाने ढंग से नहीं किया जाता, इसके लिए एक निश्चित वैज्ञानिक तरीका अपनाया जाता है। ये नहीं कि बिना आप लोग जानते नहीं, मान लीजिए बाइक बनाना आप लोग जानते नहीं और बाइक को बनाने चल दिए, ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि बाइक बनाने वाला अलग इंजीनियर होता है, बेसिक सीखता है, जानता है कैसे कैसे बनेगा, वो कैसे इसके कौन सा इक्विपमेंट, कौन सा पुर्जा कैसे कहाँ पे लगेगा, कहाँ पर लगेगा, किस तरह उसको ओपन किया जाएगा। तो उसी तरह इसमें भी बताया गया कि जानकारी होगी तभी वो अपना जो तरीका है वो अपनाए। अब अगली यहाँ पर विशेषता है कि प्रत्यक्षवाद स्वयं को धार्मिक और दार्शनिक विचारों से दूर रखता है और वैज्ञानिक अध्ययन प्रणाली के माध्यम से स्वयं को वास्तविक ज्ञान से संबंधित मानता है। मतलब कि वो धार्मिक और दार्शनिक विचार से दूर रहता है, वो सिर्फ वैज्ञानिक अध्ययन पे विश्वास करता है, उसी के हिसाब से वो वर्क करता है। ठीक है, क्लियर, विशेषता क्लियर हो गई। अब आ गया कि अगस्त काम्टे जी जो हैं इनके प्रत्यक्षवाद सिद्धांत क्या है, या अगस्त काम्टे के या फिर काम्टे के प्रत्यक्षवाद क्या है, ऐसा प्रश्न देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ये हैं अगस्त काम्टे, इनकी फाइल पिक्चर है, देख लीजिए आप लोग, ऐसे ही थे। ठीक है, तो याद रखेंगे आ, जो काम्टे हैं यानी कि अगस्त काम्टे को प्रत्यक्षवाद का जन्मदाता कहा जाता है, जन्मदाता, जनक। ठीक है, काम्टे के अनुसार प्रत्यक्षवाद का अर्थ विज्ञानवाद है। काम्टे का विचार है कि समग्र ब्रह्मांड अपरिवर्तनीय प्राकृतिक नियमों द्वारा व्यवस्थित तथा निर्देशित होता है और यदि इन नियमों को हमें समझना है तो धार्मिक या तात्विक आधार पर नहीं अपितु विज्ञान की विधियों द्वारा समझा जा सकता है। तो ये भी कह रहे हैं कि हम धर्म के अनुसार नहीं समझ पाएंगे, इसको समझने के लिए वैज्ञानिक जो विधियाँ हैं, वैज्ञानिक जो स्टेप है, उनको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। और वैज्ञानिक विधियाँ निरीक्षण, परीक्षण, प्रयोग और वर्गीकरण की एक व्यवस्थित कार्य प्रणाली है। मतलब कि जो वैज्ञानिक पद्धति होती है वो पहले भाई किसी चीज़ के बारे में विधि, कोई चीज़ बाइक बनाना है तो पहले वो लोग उसका मॉडल तैयार करेंगे कि बाइक कैसे बनेगी, फिर उसमें कौन-कौन से पुर्जे लगेंगे, ठीक है। पुर्जे लगने के बाद, ठीक है, सारे तैयार करने के बाद उसका प्रयोग कैसे किया जाएगा, मतलब चलाया कैसे जाएगा, उस पर बात करेंगे। उसके बाद उसका प्रयोग करेंगे, मतलब कि चलाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार उन्होंने कहा है कि हम जो है वो वैज्ञानिक विधियों को अपनाएंगे, उसी के हिसाब से वर्क करेंगे। तो वही बताया जा रहा है, वैज्ञानिक विधियाँ निरीक्षण, परीक्षण, प्रयोग और वर्गीकरण की एक व्यवस्थित कार्य प्रणाली होती है, ठीक है, क्लियर। और इस प्रकार निरीक्षण, परीक्षण और प्रयोग और वर्गीकरण पर आधारित वैज्ञानिक विधियों के द्वारा सब कुछ समझना और उससे ज्ञान प्राप्त करना ही प्रत्यक्षवाद है। मतलब कि वैज्ञानिक विधियों से ठीक है, निरीक्षण करना, परीक्षण करना और उसका प्रयोग करना, ठीक है, और उसी के द्वारा सब कुछ समझना और जानना, ठीक है, और ज्ञान प्राप्त करना ही प्रत्यक्षवाद है। तो ये रहे क्वेश्चन, यही परीक्षा में आएंगे पक्का, आपके पंद्रह से बीस नंबर पक्के हो जाएंगे, क्योंकि ये प्रश्न आएगा ही आएगा। जय हिंद।